Mandsaur में मौसम खराब होने के कारण हुई बारिश, कृषि उपज मंडी में प्याज की फसलें किसानों की हुई खराब, किसानों ने किया हंगामा। मंदसौर कृषि उपज मंडी में आज बारिश होने के कारण किसानों की फसलें खराब हो गई और व्यापारियों द्वारा किसानों का माल नहीं खरीदा जा रहा और कुछ किसानों का माल खरीदा जा रहा है तो उसके भाव किसानों को कम दिए जा रहे हैं। ऐसा आरोप किसानों द्वारा लगाया गया और किसानों द्वारा कहा गया कि दो से तीन दिन हो चुके हैं मंदसौर कृषि उपज मंडी में प्याज की फसल बेचने के लिए ढेर लगाया गया है, पर अभी तक व्यापारियों द्वारा किसानों का माल नहीं खरीदा है, जिससे देर रात से मंदसौर में बारिश हो रही है, जिस कारण से आए किसानों की उपज गीली होने लगी। फसलों को व्यापारी खरीदने से इनकार कर रहे हैं। आए दूर दूर से किसानों द्वारा मंदसौर कृषि उपज मंडी में आज विरोध प्रदर्शन करते हुए हंगामा किया गया। दो बजे मंगलवार को मीडिया से चर्चा करते हुए किसान द्वारा बताया गया कि हम लोग दो से तीन दिन पहले कृषि उपज मंडी में आए थे, पर अभी तक किसानों का प्याज व अन्य फसल का माल नहीं खरीदा गया और देर रात से ही मंदसौर में मौसम खराब होने के कारण बारिश हो गई, जिस कारण से फसलें रखी हुई गीली हो गई और अब किसानों की फसलों को कृषि उपज मंडी के व्यापारी नहीं खरीद रहे। उसी से आक्रोशित होकर कृषि उपज मंडी में किसानों ने विरोध प्रदर्शन करते हुए मंडी प्रशासन और व्यापारियों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करना शुरू कर दिया।
गोबर सिंह नाम है साहब।
हाँ बताए कहाँ से आए हैं और
पलवना से आया हूँ साहब। और ये प्याज लेकर के आया था परसों के दिन। और ये बारिश होने से प्याज के अंकुरे चल गए, उगने शुरू हो गई। परसों दिन बाहर डाले थे, उनने बोला यहाँ नीलाम नहीं करेंगे। उसके बाद फिर अंदर डाले, साढ़े छः सौ रुपये लेकर के अंदर डाले। पैंतीस कुंटल प्याज है, मेरे दो ढेर हैं ये ये पन्नी वाले।
सब बारिश में बिक गया? गीला हो गया बारिश?
गीला हो गया, बारिश में गीला हो के बिगड़ गया है।
ठीक।
बीस कुंटल के करीब प्याज है, कल लेके आए और खाली करा और अभी तक जो है नीलाम नहीं आई। पानी के वजह से जो है व्यापारी माल नहीं खरीद रहे हैं।
हाँ हेलो।
माल आपका गीला हो गया?
माल गीला हो गया।
कहीं नहीं हाल नाम है
नाम क्या आपका कहाँ से आया?
जगदीश छाजखेड़ी।
इंतज़ार में।